और जब मानसून, जैसे अभी बारिश का मौसम आ रहा है, तो बारिश के मौसम के शुरू होने से पहले ही हम जो कहते हैं F M D H S B Q, ये वैक्सीनेशन उनमें करवाना बहुत ज़रूरी है और डिवॉर्मिंग, ये तीन चीज़ें जो है आप पॉइंट ध्यान में रखते हुए इसे वैक्सीनेशन करवाना है, क्योंकि बिना डिवॉर्मिंग के आप वैक्सीनेशन करवाने से भी कुछ ज़्यादा लाभ नहीं है, क्योंकि डिवॉर्मिंग करवाना ज़रूरी है। और जो जिस तरीके से मैंने चार और पांच बीमारियों की नाम बताई, इसकी प्रॉपर वैक्सीनेशन से ही बकरियों को हम बचा सकते हैं, अन्यथा होने के बाद तो इनका बचाना मुश्किल है।
गोट पॉक्स बकरियों में चेचक से बचाव के लिए टीका है। इस टीके को भी तीन से चार महीने की उम्र में पहला टीका और हर साल के बाद इसको पुनः लगाया जाएगा। गोट पॉक्स सभी उम्र की बकरियों में विषाणु द्वारा होने वाला संक्रमण रोग है और मेमनों में इसका प्रभाव काफ़ी गंभीर होता है।
है तो टीकाकरण जब भी आप ये ध्यान दें, टीकाकरण उस पशुओं का करें जो स्वस्थ है, जो बीमार हैं, जो कमज़ोर हैं, उस जो गाभिन है जिसे हम प्रेग्नेंट कहते हैं, उस बकरियों का टीकाकरण ना करें। ये चीज़ें टीकाकरण के समय बहुत महत्व रखती हैं, क्योंकि जो भी बकरी बीमार हैं उन्हें हम टीकाकरण और देंगे तो वो डबल स्ट्रेस में आ जाएंगे, क्योंकि वो ऑलरेडी बीमारी के कारण बॉडी में एक स्ट्रेस लेके जा रही हैं और टीकाकरण हम करेंगे तो वो डबल स्ट्रेस में आ गई, जिससे उसकी मॉर्बिडिटी और हेल्थ कंडीशन ज़्यादा पुअर हो सकती है। इसीलिए टीकाकरण हमेशा स्वस्थ पशु का करें और जो बीमार हैं उनको ठीक होने का थोड़ा इंतज़ार करें, फिर टीकाकरण करें। टीकाकरण होने के बाद आपको ये थोड़ा ध्यान रखना है कि टीकाकरण के बाद आप पशुओं को ज़्यादा स्ट्रेस में ना लाएं। टीकाकरण के बाद तुरंत ही जो है पानी, अगर गर्मी का मौसम है तो थोड़ा नॉर्मल पानी विथ इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइट के साथ दें। टीकाकरण के पहले अगर हम इलेक्ट्रोलाइट का या एंटी स्ट्रेस जिसको कहते हैं हम, चीनी पानी का भी घोल दे सकते हैं। तो स्ट्रेस, क्योंकि वैक्सीन जो है देना एक एक अलग तरह का, क्योंकि हम उसके अंदर जो एक लाइफ एटेन्यूएटेड वायरस ही डाल रहे हैं, तो एक तरह से अलग ही स्ट्रेस है। तो स्ट्रेस से बचाने के लिए हम वैक्सीनेशन के पहले हम आ, उसको इलेक्ट्रोलाइट और वैक्सीनेशन के बाद भी हम इलेक्ट्रोलाइट देंगे। खाना पीना समय पे देंगे और पानी की जो मात्रा है वो कभी कम ना करें, उसको हमेशा दें और पानी जो है हमेशा स्वस्थ रहे।